देश में कोरोना वायरस का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। इसको लेकर सरकार द्वारा लॉकडाउन फोर की घोषणा कर दी गई है। लेकिन इसी घोषणा के साथ कुछ नए नियम कायदे भी आए हैं, जिनके तहत नए नियम कायदों में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी ट्रांसपोर्टेशन, जिस पर सभी का खास ध्यान था। ट्रांसपोर्ट को लेकर केंद्र सरकार और राज्य सरकारों ने कुछ नियम जारी किए हैं। चलिए आपको बताते हैं कि केंद्र सरकार ने ट्रांसपोर्ट को लेकर क्या कहा है। केंद्र सरकार द्वारा जारी की गई गाइडलाइन में कंटेनमेंट एरिया को छोड़कर सभी राज्यों को आपसी सहमति से ट्रांसपोर्ट को लाने ले जाने की अनुमति रहेगी, यानी कि दो राज्य आपसी सहमति से बसों का आवागमन अपने राज्यों में करवा सकते हैं। दूसरी चीज कि राज्य और संघ राज्य क्षेत्रों द्वारा लिए गए निर्णय के अनुसार राज्यों में बसों के आवागमन की इजाज़त दी जाएगी, यानी कि राज्य एक जिले से दूसरे जिले में बसों को जाने की अनुमति प्रदान कर सकते हैं। तीसरी चीज़ ये है कि बसों में सफ़र करने के दौरान यात्रियों को जारी नियमों का पालन करना होगा, जैसे सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क आदि लगाना। इसके साथ ही बसों को 50% सवारी ले जाने की अनुमति होगी, यानी कि बस में जितनी सीट है आप उसकी आधी ही सवारी अपने साथ ले जा सकते हैं। ये नियम है जो केंद्र सरकार ने ट्रांसपोर्टर्स के लिए जारी किए हैं। अब आपको बताते हैं कि राज्य सरकारों ने कौन से नियम लागू किए हैं। दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने राज्य में बसें चलाने की अनुमति दे दी है। एक बार में 20 से ज़्यादा यात्री सफ़र नहीं कर सकते। हालांकि दिल्ली के कंटेनमेंट एरिया को इससे दूर रखा गया है। पंजाब सरकार ने राज्य में बसें चलाने की अनुमति दे दी है। वहीं दूसरे राज्य बसों का आवागमन का डिसीजन 31 मई के बाद देंगे। पंजाब में अभी बस की क्षमता से आधे ही यात्री सफ़र कर सकते हैं। राजस्थान सरकार ने बसों को चलाने की अनुमति तो दे दी है, लेकिन क्षमता से आधे ही यात्री सफ़र कर सकेंगे। कंटेनमेंट एरिया को छोड़कर ऑरेंज जोन और ग्रीन जोन में बसें चलाने की अनुमति दी गई है। ग्रीन जोन में जिले से जिले तक बस चलाने की अनुमति भी प्रदान की गई है। राजस्थान और हरियाणा में राज्य के अंदर ही बस चलाने की अनुमति दी गई है और मध्य प्रदेश और बिहार में बसें न राज्य के अंदर चलेंगी और न ही बाहर। ज़्यादातर राज्य दूसरे राज्यों में परिवहन का फैसला 31 मई के बाद ही तय करेंगे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.